Hello friends, आप सो के से हो, आसा करते हो, आप सो बहुत ही अच्छे से होंगे और आपको मेरे तरफ से और मैरी फैमिली के तरफ से बहुत सारे सुक्ख कामना है Christmas की Merry Christmas, Happy Christmas To All तो आपका Christmas के सारा आप comment section में मुझे बताना Evening 8.30 तो हम लोग अभी थोड़ा सोचे हैं कि बाहर जाएंगे क्योंकि आज घर में कुछ बनाने की मन नहीं था और अज संडे था तो ओफिस अजवन का ओपन था क्योंकि 31st night saturday है तो saturday छुटी मिलेगा इसी लिए sunday working था तो आज हम ऐसे site कीए थोड़ा बाहर चलेंगे और बाहर जा के थोड़ा डिनर करेंगे फिर घर में आएंगे ऐसा तो चलिए अभी हम ब्लाग को करते हैं और आपको बहुत सारे आप सबको बहुत सारे थैंक्स जो की मेरे चैनल को सब्सक्राइब किये हैं सब को में थैंक्स बोलना चाहती हूँ और चलिए फिर देखते हैं क्या है क्या डिनर करेंगे चलिए ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं तो हम लोग निकल गए थे और यहां पर नासिक कानाडा करनर है एक जगा है यूएस की कैनाडा नहीं है नासिक कानाडा करनर एक जगा है सिटी के अंदर वहां पर हम जाएंगे उस जगा में और वहां पर जाके डिनर करेंगे और यह हम जा रहे हैं अभी पांच मिनिट था जाने के लिए क्योंकि घर से हमारा सिटी में जाना पंद्रा मिनिट में लगता है पंद्रा मिनिट के अंदर हम सिटी में एंट्री कर लेंगे बहुत चोटा सिटी है और सब पास पास में ही है तो यहां पर बहुत सारे मतलब ऐसे दुकान सब खुला था जब हम गये था ना सब खुला था लोग भी उख सैलिबरेट कर रहे थे क्रिश्मास की और बहुत अच्छा लगा मतलब सिटी के अंदर हम बहुत कम जाते हैं अभी इस बार मतलब डिनर में गए थोड़ा अंदर औ बहुत अच्छा लगा था सिटी अमदाबाद जैसा नहीं है लेकिन अच्छा आगा फिल अच्छा हो रहा था मतलब थंडी थंडी हावा रही थी मस्त लग रही थी और ये शुपि अंजय कर रहा है बहुत हावा वी थी थंड हवा तो यशुको मैंने क्याप पहें ना जया सब्सारे आपको लेना है यहां पर बाते करते करते हैं अभी हम पहुंचने वाले हैं अभी हम पहुंच चुके हैं अब जा रहें है ऊपर जाने के बाद फिर आपको बताएंगे हम कहां आयें खाने के जिए तो हम लोग आए हैं आप सो रीट बाइ बीजु आप और यहां पर एक कांटर था और हमारा लेट होने का बजया वह था क्योंकि यह यहां पर द्रिंक फैसलिटेस था ड्रिंक आप कर सकते हूं एक बड़ा सा कांटर ड्रिंक के लिए है विराइटे ऑफ वाइन ऐन स्कॉच्च सब था इदर तो लोग एंजय करते थे तो इजी लि आप पीने के लिए वह बैठे हैं और खा रहे हैं तो उठी नहीं रहे हैं और इतना लेट हो गया हमको मतलों हज़बन भी इरिटेड हो गया थे क्योंकि यह खिलाना था डीनर में वह भी खाएगा उधर क्योंकि घर में कुछ उसको खिला के नहीं गई थी तो उधर ही प्लान वो उड़ते नहीं है मतलब वो लोग भी फोर्स नहीं करते हैं जैसे उडिसा में ने रिखा है कि उधर ड्रिंक अभीलेबल था इधिंग नहीं है और अमताबात में तो वो बैन है सराफ तो इसलिए उधर अलकोहल नहीं है लेकिन यहां पर है और लोग एंजय करते हैं बैटके और टाइम भी निकाल देते हैं अपनी स्लोट की हिसाब से जितना रहता है टाइम और उड़ते नहीं हैं उनके हिसाब से वो उड़ते हैं कोई फोर्स भी नहीं करता है इसलिए यहां पर एक माइनस पॉइंट है क्योंकि आप कभी भी बोग करते हो तो आपको सीट मिल जाना चाहिए तो हमको नहीं मिला था हमको थोड़ा 15-20 मिनिट करना पड़ा उधर तो यह अच्छा नहीं लगा अधर्वाइस खाना बहुत टेस्टी था मतलब आमदाबास से भी ज लगा कि नहीं हम ओवर इट करके आए हैं और वहां पर एक फॉंचुन था जैसे गेम्स बगेरा और यहां पर एक प्ले करनर था इसमें जोकर का कैरेक्टर था तो वहां पर येशु एंजे कर रहा था कुछ बच्चे भी थे उनके साथ येशु मतलब मिल की खेल रहा था प अब भूप में ही खेल रहा है उसको बहुत बड़ी जोर से भूप लग रहा था उस टाइम में मम बोल रहा था ममा ममा आऊ मिंस मतलब उसको कुछ खाने को दे दो ऐसा तो ऐसे करके वह घूम रहा था और बीच बीच में ना वह काउंटर में चल जा जाता था जहां पर पूछ रही थी कि यशु जोकर का और वह पूरा वहां पर भाग रहा था मतलब वह पापा का है पापा का है और जाके फिर पापा मिल गए थे उसको और सारे जितने भी लोग थे ना बहुत सारे लोग यशु को देख देके एंटर्टेंट कर रहे थे खुद को और बहुत लगा के इंटर्टेंट कर रहा था और सब लोग उसको गुम गुम के देख रहे थे क्या कर रहा है बच्चा बहुत क्यूट लग रहा है तो ऐसे करके फिर रेडी हो गया था हमारा डिनर का वो स्टार्टर सब आ गया था पनीर वाला तो मैंने बोला कि यशु के लिए पनी के लिए तो वो अपने कंट्रोल ने कर पता है कुद को यशु तो अभी गरम है थोड़ा उसको अच्छे से थंडा करके उसको खिलाओंगी उसको जल्दी है मामा दे दो मामा दे दो कैसे देख रहा है स्टार्टर में चिकन था और फीज था प्रावन, पनीर, पैनापल सब इसे था स्टार्टर में तो यशु को मैं पनीर खिलाओंगी थोड़ा बहुत खाता है फीज खाता है और प्रावन भी खाता है तो मैं खिलाओंगी और मैं तो चिकन नहीं खाती हूँ तो मैं सिर्फ प्राउन और फीस खाई थी और कुछ टिक्का वगएरा था कटलेट था आलू कटलेट और बीट रूट कटलेट बीट रूट कटलेट तो मुझे बहुत पसंद है वह भी मैंने खाया येशु भी खाया और येशु को जो भूख लगता है वह कंटिनियूस खाता रहता है पांच दस मिनिट में उसका भूख खतम हो जाता है और उसके बाद वह ऐसे टाइम पस करता है और उसका जो फेवरेट है करन तो करन का क्रिस्पी करन आ गया था तो वह एंजे कर रहा था और मैं अभी क्या उसको ना थोड़ा स्पून में भी कब से वह सीख गया है लेकिन मैं उसको फूण में खिलाना सिखा दिया है तो अपने आप खा लेता है एक खाय दो खाय लेकिन वह खुद खाता है वह सही रहता है बच्चों को इंड़ेबिंटेंड बनाना चाहिए और हम पूरा उसके उ लेकिन वह आपने आप जो सिखते हैं वह भी एंजय करते हैं उसको और वह क्या एंजय कर रहा था तो हम लोग खापा रहे थे वह भी डिस्ट बच्चे ने एक जगा नहीं बेड़ते हैं और बार-बार उटने के लिए बोलते हैं क्योंकि कहीं पर भी आप जाए भीडी में ज शुआ करेंगे मैं कहीं पर जाती हुं तो यशुको बीजी रहने के लिए कोसेस करते हूं कुछ जगा में वह नहीं रहता ए और खेलता है भागता है लेकिन कुछ जगा में उसका मन बैठ जाता है वह हो तो इतना क्यबनित अन्ह नौटी होते हैं बच्चे में स्टेबल नहीं होता है जब कोई मिल जाता है उसके साथ अपनी एज की या थोड़ी बड़ी तो वह भागने लगता है सुनते नहीं है मतों सुनता नहीं है बिल्कुल हमारे दोनों की बात लेकिन जब वह अकेला रहता है ना तो मैं कुछ कुछ उसको देती हूं खाने के लिए या कुछ बीजी रखने के लिए फोन में बहुत कम देती हूं कभी कवार में फोन देती वो पॉन मेरा हाविट बिल्कुल भी नहीं है वो देखता है लेकिन उधर टीवी नहीं है कुछ नहीं है तो वो कॉन से ही उसका जो इंट्रेस्स था वो कॉन में ही चला गया अधा टाइम तो फिर वो अभी खा लेगा थोड़े मतल़ मैं उसको खिला रही थी और वो भी खा रहा था और कॉन से खेल रहा था खा रहा था ऐसे कर रहा था और फोन तो मैं थोड़े टाइम के याल मैंने दिया उसको फोन्ट क्योंकि वह नही खा हरा था जो की मेंन कोर्स होता है लोते हम एक फोन्ट यह उसको एप बहु इसे बोलते हैं कुछकol कोुछ लोगलते हैं कि नहीं को बाहर का डूंशा करने तो मेरे हिसाब से यह ठीक है और टाइम आप घर में सब आप घर में भी हाईजेनिक चीज बना के खाते हो ऐसा नहीं है कहीं पर भी बाहर जाते हो तो आप थोड़ा बहुत बच्चे को भी एंजय करने दीजिए क्योंकि उनका भी टेस्ट डेबलॉप होता है इसमें उन नहीं खाएगा घर में जाके उसका खाना खाएगा ऐसे नहीं करते हैं उनको एक्स्प्लोर करने दीजिए और यहां पर में कुछ मेरा हो गया था मेरा इतना पेट भर गया था स्टैटर से तो मैं अभी थोड़ा बहुत खा लूंगी क्या वह पैस्ट्री जो कि कहीं पर भी तो मुझे जो अच्छा लगा मैं वही ले आई हूँ आइस्क्रीम के साथ भी ले आई और येशू के मूह में भरा हुआ है और येशू नजर डाल रहा है कि उसका केक के उपर पैस्ट्री के उपर तो कभी खाऊं मतलब खाना खाना के बाद मुह से फीनिश हो जाएगा और येशू का उद्धर नजर है वह खाएगा देखो कट कर रहा है उसको चाहिए वह तो ऐसे करके वह कट भी कर लिया थोड़ा बहुत उसको खाना है बड़े में भी ऐसे चाखु में लगा था वह चाट लिया था येशू पूरा पागले केक के लिए वह और मैं आप एंज़ इसे करके हमारा हो गया था अभी बील भी आ गया और यहां पर येशू और वहां पर जो बॉल्स था और एक गगल्स था वह काउंटर में था तो एक लगा के मतलब ऐसे खड़े थे मतलब डेली करते लेकिन येशू इतना एंटरेंट कर रहा था ना उधर तो उसको आने के ताइम में वह गगल्स दे दिया कि लेके जाओ आपको गिप्ट ये है और बॉल भी ले आया और बहुत मतलब येशू का एक है जो कि अभी हमको चेंज करना है वह शेरिंग वह शेरिंग बिल्कुल नहीं करता है और बहुत इरिटेट करता है एक चीज को लेकर मुझे चाह बेबी है इदर येशू को मिला है गवस बहुत एंटर्टेंट कर दिया सबको बहुत लेट हो गया है सब दुकान बंद हो गया अभी और बहुत थंड है येशू को जैकेट में ना देंगे गया ना पकड़ लो उसको अर उसको चेस्ट में लगगा आप अब हमावा तो यह हमारा लिप्ट का एरिया है इसको लभी बोलते हैं लभी एरिया लभी थोड़ा इतना बड़ा नहीं है लेकिन चलेगा नहीं बड़ा नहीं है कि यहां पर सिटिंग के लिए थोड़ा दिया हुआ है और यहां पर 207 हमारा मिनिस्टर सांजर जेब काच्छुले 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 और एशुको और क्या मिला है चास्मा ठंड तो भाई जब दस्त ठंड है हुआ प्रम everything नुक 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 क्छुले काच्छुले काच्छुल फ्सक्ट नुक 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 काच्छुले नाव। यहां पर खेलेगा फिर थोड़ा फ्रेस होंगे सब फिर बैड में जाएंगे सब ऐसा रहा हमारा क्रिस्मस टे जो की बॉड़ा दिना भी बोलते हैं उसको डिसा में ठीक है तो तो यहीं पर मैं ब्लाग को एंड करती हूं यूंकि बहुत थक चुकी हूं मैं ठीक है फिर मी ल चुकी बाबी, बाबाबी को शेषैत्टबि बॉल प्लाइबी लुखो रो शेषैने हूं मैं प्लाइऑ बाबी की से बाबी? चीप बॉल से नहीं देते चलो ठीक है बाई बाई